सीयूईटी की तैयारी कर रहे हैं, सीयूईटी का एग्जाम देकर के मन पसंदीदा विश्वविद्यालय में जाने के प्रयासरत हैं, तो आपको जो एग्जाम देना होता है उस एग्जाम को सीयूईटी कहते हैं और उसे कंडक्ट कराती है एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। इसका काम होता है एग्जाम को कंडक्ट कराना। पर मैं आपको बता दूं कि एनटीए जैसे ही कैलेंडर जारी करेगा, जारी एक दो दिन में करने वाला है। आज ये वीडियो जो है एनटीए की एक नोटिस पर है, जो उसने नोटिस जारी की है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि उस नोटिस में एनटीए क्या कहना चाह रहा है और उससे आपके सीयूईटी के एग्जाम पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसको मैं यहां पर डिस्क्राइब करूंगा, तो ध्यान से देखना इसको, ठीक है। तो एनटीए का काम होता है एग्जाम कंडक्ट कराना, वो सीयूईटी का एग्जाम ही नहीं कंडक्ट कराती, बाकी कई सारे एग्जाम्स को भी कंडक्ट कराती है। जब हम एनटीए की बात करते हैं तो एनटीए सीयूईटी का एग्जाम, नीट का एग्जाम और जेईई मेंस का भी एग्जाम कंडक्ट कराती है और नेट का भी एग्जाम कंडक्ट कराती है, ठीक है। तो नेट की बात तो यहां नहीं करेंगे, यहां तीन जो एग्जाम है जो आपको एनटीए के द्वारा बहुत स्पेशल एग्जाम है जो कंडक्ट कराए जाते हैं। अब यहां बात आती है कि सीयूईटी के एग्जाम का जो पैटर्न रहा है वो ये है कि जनरल टेस्ट में जो है 60 क्वेश्चन पूछे जाते थे, 50 करने होते थे, लैंग्वेज और डोमेन में 50 पूछे जाते थे, 40 करने होते थे। ऐसे ही जेईई मेंस में भी आ, पेपर बी में जो है 5-10 क्वेश्चन पूछे जाते थे, 5 करने होते थे। अब यहां पर मैं आपको नोटिस की तरफ ले चलूंगा, तब इसको समझाऊंगा तो शायद आपको ज्यादा समझ में आएगा। एनटीए ने जो नोटिस जारी की है, ये नोटिस जो है आई है और इसमें इन्होंने कहा है कि during the onset of the COVID-19 pandemic, the National Testing Agency had implemented an options in section B of each subject in JEE Mains exam, allowing candidate to the attempt of 5 question out of the 10 of the question since JEE Mains 2021. Covid की वजह से इन्होंने क्या किया था, जेईई मेंस में 10 क्वेश्चन देते थे सेक्शन बी में और 5 अटेम्प्ट करने होते थे। लेकिन अभी ये नोटिस जारी करके क्या कहना चाहते हैं, since the declaration of UN World Health Organization of the COVID-19 as the end public health emergency, जो कि खत्म हो चुका है, कोविड नाइनटीन पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी खत्म हो चुकी है, तो फिर क्या है, the examination structure would return to its original format where section B will be contain only 5 question per subject and candidate will be the required to attempt all 5 question without any options. तो आपको जो है 5 क्वेश्चन अब दिए जाएंगे और आपको वही 5 क्वेश्चंस करने होंगे जो हम देंगे, उसमें कोई भी ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। ये मैं कोरिलेट जेईई मेंस को सीयूईटी से इसलिए कर रहा हूं क्योंकि एक ही कंपनी जो है, एक ही संस्था जो एग्जाम कराती है, तो हो सकता है मे भी मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में जैसे ही कैलेंडर जारी होगा और जैसे ही एनटीए अपना नोटिस जारी करेगी, सीयूटी सीयूटी के रिगार्डिंग, तो हो सकता है यहां पर यह कह दे कि हम आपको 50 क्वेश्चन देंगे और 50 करने होंगे, हम आपको 40 देंगे और 40 करने होंगे। इस आने वाली परिस्थिति के लिए आपको तैयार रहना होगा। ऑप्शंस हटा सकती है एनटीए, कोई इसमें वो नहीं है। और ऐसे भी तीन साल एग्जाम कराने के बाद पैटर्न में बदलाव करने की संभावनाएं बनी रहती हैं, तो हो सकता है बदलाव करे। और एनटीए इन चीजों के लिए जाना जाता है, वो एट द एंड समय के एक दिन पहले भी बदलाव कर देता है। इसके लिए आप एकदम भली भांति परिचित रहिए, इत्मीनान से इस बात को माइंड मेकअप करके चलिए, कुछ भी बदलाव हो सकता है। अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए, ठीक है, और मजबूत बनाइए। क्यों? क्योंकि किसी भी परिस्थिति के लिए आप तैयार रहिए। इस तरीके से पढ़ना है हमको, ठीक है। इसके अलावा अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो नीचे आपको एक नंबर दिख रहा होगा, आप उस नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं, आप उस नंबर पर मैसेज कॉल कर से, कर सकते हैं, आप हमसे जुड़ सकते हैं। हमारे बैचेस चल रहे हैं, आप उसमें भी जुड़ सकते हैं। और इसके अलावा कोई भी जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने पास रखे रहिए। जैसे ही कैलेंडर आएगा, जैसे ही कोई नोटिस आएगी, हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। थैंक यू सो मच। जय हिंद।